Ending gamers, welcome to indian gamer channel, जहां हम बात करते हैं गेम्स गेमिंग पीसीज की। तो आपको इंटरेस्ट है गेम्स गेमिंग पीसीज में चैनल को सब्सक्राइब करो। आज हम बात कर रहे हैं KING OF GAMING CPUs की i9-10900K और उससे छोटा सबसे सस्ता i5-10600K overclockable Intel CPU, सबसे सस्ता ओवरक्लॉकेबल Intel CPU। और जब इन दोनों की बात हो रही है तो थोड़ी सी i3 की भी बात कर लेंगे कि वो कहां स्टैंड करता है। चलिए गेमिंग से शुरुआत करते हैं और शुरुआत करते हैं i9-10900K की, के कितना अच्छा है गेमिंग में, KING OF GAMING GPU जिसे क्यों कहते हैं। अगर आप देखो 1080p पे और 2080 Ti जैसा आपने ग्राफिक कार्ड लगा रखा हो, 1080p resolution की गेमिंग कर रहे हो, तो वो सारे जितने भी AMD के CPUs हैं उनको पछाड़ देता है। 3900X जो एक सही CPU है, अगर gaming CPU की आप बात कर रहे हो AMD की तरफ से, 3950X तो बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है। और 3900X की ही बात कर लो, अगर आपको कंपेयर करना है i9-10100K के साथ, तो उन सबको पछाड़ देता है वो, और एक बड़े डिफरेंस के साथ पछाड़ता है कुछ गेम्स में, जैसे कि फार क्राई न्यू डॉन। ये थोड़ा सा Intel के फास्ट CPUs को सपोर्ट करते हैं। और सिर्फ Intel का ये नया CPU ही नहीं, Intel के जो पुरानी जनरेशन के CPUs भी हैं वो भी आगे हैं 3900X जैसे CPU से। और कुछ गेम्स की आप बात कर लो, मतलब हम बात कर रहे हैं 250 FPS की गेम्स में, जब आप वहां चला रहे हो 2080 Ti जैसा ग्राफिक कार्ड लगा रखा, 1080p की रेजोल्यूशन में गेमिंग कर रहे हो आप, तो आपको ढाई सौ ढाई सौ FPS मिल रहे हैं। वहां पर अगर आपको अंतर देखना हो तो आपको Intel में जो नया अपना i9 है वो सबसे ज्यादा मिलेगा आपको, जो एवरेज FPS होगा वो सबसे ज्यादा मिलेगा i9 में। इवन पुराने वाले जो Intel के CPUs हैं उसमें भी आपको एवरेज जो है वो 3900X जैसे AMD के CPU से ज्यादा ही मिलेगा। लेकिन पुराने CPUs जो हैं Intel की तरफ से, उनका मिनिमम जो है वो 3900X से भी कम होगा। ये आपको जानना जरूरी है। हर कोई बात करता है कि एवरेज FPS कितना मिल रहा है गेम्स में, आपको ये भी जानना चाहिए कि मिनिमम कितना मिल रहा है, क्योंकि अगर फ्लक्चुएशंस बहुत ज्यादा होंगे कि कहने को 250 FPS पे चला गया लेकिन जो मिनिमम पहुंचा तो वो 150 हो गया, तो फ्लक्चुएशंस आपको पता चलेंगे और उससे एक्सपीरियंस थोड़ा खराब होता है। फिर वही कुछ गेम्स की बात कर लो जिन पे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनमें CPU कौन सा लगा हुआ है, कि आप AMD के R7 से लेकर Intel के i9 तक आप चले जाओ, 1080p पे आपको बहुत बड़ा फर्क देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आप जब 2080 Ti जैसे ग्राफिक कार्ड की बात हो रही है तो हो सकता है आप 2K resolution पे 1440p पे गेमिंग करो, तो जब आप उस रेजोल्यूशन पे गेमिंग करोगे तो अंतर और ज्यादा कम हो जाएगा, इतना कम हो जाएगा रेड डेड रिडेम्पशन 2 जैसे गेम में क्या आपको R3 3300X और i9-10900K के अंतर बहुत ज्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आप मेरे को जिस्ट पूछो ना कि गेमिंग में जिस्ट क्या है i9-10900K की, तो जिस्ट ये है कि वो gaming CPU है, क्योंकि वो R7, R9 3900X जैसे AMD के CPU को हरा देता है। एवरेज में तो हरा ही देता है, मिनिमम में भी हरा देता है। थोड़ी सी Productivity की आप बात कर लो, क्योंकि बिना उसके काम नहीं चलता। Productivity में आप ये समझो, एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको बता रहा हूं कि चाहे आप सिनेबेंच R20 देख लो, चाहे फोटोशॉप के आप टेस्ट देख लो, चाहे प्रीमियर की रेंडरिंग देख लो, Intel का जो I nine है वो टेन कोर ट्वेंटी थ्रेड का प्रोसेसर है, तो वो लाई करता है एट और ट्वेल्व कोर के बीच में। आप समझ रहे हो जो टेन कोर नंबर है वो, वो एट कोर नंबर और ट्वेल्व कोर नंबर के बीच में लाई कर रहा है, तो उसकी परफॉर्मेंस भी कुछ ऐसी ही है, इन दोनों के बीच में लाई करेगा, यानी कि AMD के आर सेवन और आर नाइन के बीच में ये कहीं लाई कर रहा है। किसी भी टेस्ट में आर ट्वेंटी की परफॉर्मेंस देख लो, इनफैक्ट are twenty की आप परफॉर्मेंस देख लो, मल्टी कोर में ये बीच में लाई कर रहा है, लेकिन सिंगल कोर में तो ये सबसे ही जीतता है। सिंगल कोर परफॉर्मेंस में आर ट्वेंटी में, सिनेबेंच आर ट्वेंटी में आप इसे टच नहीं कर सकते, ये नंबर वन है। और ये भी मैं आपको बता रहा हूं कि प्रीमियर और फोटोशॉप में भी ये thirty seven hundred X, R seven thirty seven hundred X और R nine thirty nine hundred X और R nine thirty nine fifty X इनके बीच में लाया करता है, यानी कि आठ कोर और ट्वेल्व कोर या सिक्सटीन कोर वाले के बीच में ये टेन कोर वाला प्रोसेसर लाई करता है, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो गई। पावर कंजम्पशन की आप बात कर लो, उसका भी सेम ही है। ये आठ कोर AMD के और बारह कोर और सोलह थ्रेड वाले जो आर नाइन प्रोसेसर हैं उनके बीच में ही लाया कर रहा है पावर कंजम्पशन में। लेकिन अगर आप इसे ओवरक्लॉक करते हो भयानक, तो फिर ये पावर कंजम्पशन में सबसे आगे निकल जाता है। फिर तो ये थर्टी नाइन फिफ्टी एक्स को भी इतना हरा देता है, गंदा वाला भयानक पावर यूसेज होती है अगर आप ओवरक्लॉक करते हो तो। देखो इसकी मुझे आपको जिस्ट बतानी हो ना, अगर ओवरऑल बताना हो कि I nine ten hundred K क्या है, तो आप ये समझ ही रहे हो KING OF GAMING GPUs है, without shadow of the doubt. कि अगर आप ये कहते हो मुझे कुछ नहीं करना है, Productivity Productivity की कोई बात मत करो और मेरे पास पैसे भी बहुत हैं, मुझे बस ये बता दो कि best सीपीयू कौन सा है दुनिया का, तो वो I nine ten nine hundred K है without shadow of the doubt. लेकिन आप ये समझो कि जब मैं ये कहता हूं ना कि एवरेज एफ पी एस जो है बाकी सीपीयू से इतना ज्यादा है, और बात आप किस लेवल पे कर रहे हो, आप ट्वेंटी एट्टी टी आई से ग्राफिक कार्ड लगा रखा है, टेन एट्टी पी के रेजोल्यूशन पे गेमिंग कर रहे हो, तो आप उनमें से हो जो मैक्सिमम फ्रेम रेट निकालते हैं, भयानक ढाई सौ तीन सौ वाले फ्रेम रेट निकालते हैं, तो अगर आप उनमें से हो तो ये समझ में आती है। बाय the way उस लेवल पे भी, वो ढाई सौ एफ पी एस के लेवल पे भी जो दस पंद्रह परसेंट का जो अंतर होता है ना वो पता नहीं चलता। ये भी तो होना चाहिए, पता तो चले। लेकिन हाँ, अगर आपको नंबरों से इंपॉर्टेंस है कि नहीं भाई मैं तो अपना थ्री सिक्सटी हर्ट्ज वाला मॉनिटर लेने आ रहा हूं, तो मेरे को कोई गुंजाइश नहीं चाहिए, मुझे best चाहिए, तो उनके लिए है। वो बहुत ही कम जनता है जो इतना महंगा सीपीयू खरीदती है, लेकिन फिर उनके लिए है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसकी ये है अवेलेबिलिटी। ये नहीं है कि ये अच्छा है कि बुरा है, पहले अवेलेबल तो हो जाए, जिनको लेना भी है वो ले तो सकें, मार्केट में ई कॉमर्स पे अवेलेबल तो हो, वो इसकी अवेलेबिलिटी की कमी है। आइए अब बात कर लेते हैं सबसे सस्ते अनलॉक्ड इंटेल प्रोसेसर के बारे में, जिसका नाम है i five ten six hundred K. Gaming में अगर आप ऑन एवरेज लो तो मेजॉरिटी ऑफ द गेम्स में ये R five, R seven, R nine सबको हरा देता है, ऑन एवरेज ज्यादा है। कई गेम्स में मिनिमम जो है वो इसके R nine thirty nine hundred X जैसे सीपीयू से कम है, price वाइज ये 3700X के पास ज्यादा है और 3600 से तो बहुत दूर है, तो उस हिसाब से भी आप कंसिडर करो। ऑल्सो जो मिनिमम भी है ना, वो कई गेम्स में इसका मिनिमम भी ज्यादा है आर फाइव, आर सेवन और आर नाइन जैसे प्रोसेसर से। इनफैक्ट जो एवरेज है कई गेम्स में इसका I nine ten nine hundred K के आसपास भी जाता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि कई मेजोरिटी गेम्स हैं जो इतने ज्यादा कोर्स का फायदा नहीं उठा पाते हैं, टेन कोर्स और ट्वेंटी थ्रेड्स का फायदा नहीं उठा पाते हैं। इनफैक्ट आठ कोर सोलह थ्रेड आपके बहुत है, यानी कि आई सेवन भी अगर आप खरीदते हो, आर सेवन भी खरीदते हो तो हो गया आपका, मतलब बहुत है, मोर देन इनफ है। और best price to performance ratio चाहिए आपको तो वो आर फाइव पे मिलती है आपको थर्टी सिक्स हंड्रेड पे, तो उसी के आसपास ही बिहेव करता है ये आई फाइव भी। लेकिन अगर आप जैसे ही टेन एट्टी पी रेजोल्यूशन का एरिया छोड़ते हो और फोर्टीन फोर्टी पी के रेजोल्यूशन पे आते हो तो वो डिफरेंस और भी कम हो जाता है। लेकिन कुछ गेम्स होते हैं जैसे रेनबो सिक्स सीज है, वो मल्टी कोर का फायदा उठाते हैं, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि एवरेज जो है वो आई फाइव से ऊपर पहुंच गया है कई गेमों में आर सेवन के मुकाबले में, लेकिन मिनिमम तब भी नीचे ही रहता है। और फिर गेम्स मैं बार बार कह रहा हूं आपको, रेड डेड रिडेम्पशन टू ऐसे हैं जिनको घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता, टेन एट्टी पी पे तो डिफरेंस वैसे ही कम होता है। अगर आप टू के पे गेमिंग कर रहे हो और जब इतने बड़े बड़े हार्डवेयर खरीदोगे आप तो टू के की गेमिंग की भी गुंजाइश होगी, तो अंतर और कम हो जाएगा। आइए बात कर लें कि अब ये आई फाइव इसकी Productivity में क्या हालत है। तो सिनेबेंच आर ट्वेंटी जैसे अगर आप टेस्ट देखोगे तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि ये R seven thirty seven hundred X और थर्टी सिक्स हंड्रेड दोनों के ही नीचे है, आर सेवन और आर फाइव दोनों के ही नीचे है। प्रीमियर में भी अगर आप रेंडरिंग करोगे तो भी ये आर फाइव थर्टी सिक्स हंड्रेड और R seven thirty seven hundred X के नीचे है। फोटोशॉप में भी सेम हाल है। पावर कंजम्पशन की अगर आप बात कर लेते हो तो इसकी पावर कंजम्पशन थर्टी सेवन हंड्रेड x से भी ज्यादा है, और फिर आप समझ ही जाओ तो थर्टी सेवन हंड्रेड एक्स से ज्यादा है तो आर फाइव थर्टी सिक्स हंड्रेड से तो बहुत ही ज्यादा होगी। तो पावर कंजम्पशन बहुत ज्यादा है और परफॉर्मेंस सबसे कम है Productivity में। देखिए मैं आपको बात बताऊं, आई नाइन और आई सेवन जैसे प्रोसेसर जो हैं वो बहुत ही कम लोगों के लिए हैं जिन्हें best of the best performance चाहिए। और AMD की तरफ से जो आने वाले सीपीयूज हैं वो कम परफॉर्मेंस जरूर देते हैं गेमिंग में, लेकिन Productivity में फिर वो बहुत ज्यादा देते हैं यूजिंग लेस पावर। और अगर आप चाहो ना तो जैसे ओवरक्लॉकिंग का शौक है, सिर्फ ओवरक्लॉकिंग का शौक है, तो आई फाइव को ओवरक्लॉक करके आप आई सेवन और आई नाइन जैसी परफॉर्मेंस ला सकते हो, क्योंकि कई गेम्स जो है वो मजा उठा रहे हैं हाई कोर क्लॉक का। तो आप ओवरक्लॉक कर लो अपने आई फाइव को, जो कि हो भी जाता है। अगर आप अच्छा कूलर लगाओगे तो अच्छा खासा ओवरक्लॉक कर सकते हो और आपको आई सेवन और आई नाइन जैसी परफॉर्मेंस मिल जाएगी कई गेम्स में। देखिए इंटेल के साथ आपको मैंने एक बात कही थी कि Motherboard और Socket बड़ी जल्दी जल्दी चेंज होते हैं। ऑल्दो एक खबर है कि कम से कम दो जनरेशन के लिए तो ये सपोर्ट है, उसके बाद <laughs> सॉकेट बदल जाएगा, ये ट्वेल्व हंड्रेड से सेवनटीन हंड्रेड हो जाएगा।
दो जनरेशन के लिए तो है, तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा खतरे में रहता है। खैर दो जनरेशन के लिए है इंटेल का, तो यही बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगर आपको मैक्सिमम वैल्यू चाहिए कि प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो सबसे ज़्यादा मिले, तो वो आपको आर फाइव थर्टी सिक्स हंड्रेड में मिलती है। गेमिंग, प्रोडक्टिविटी सब कुछ आपको उसमें मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है। अच्छा, तीन बातें और बोलना चाहूँगा मैं। एक तो इंटेल के जो सी पी यूज़ हैं, खासकर के सी पी यूज़, वो कूलर के साथ नहीं आते, तो आपको वो भी प्राइस जोड़नी पड़ेगी। साथ में एक अच्छा अगर आपको ओवरक्लॉक करना तो Z490 अच्छा वाला Motherboard खरीदना पड़ेगा, तो वो भी देख लेना आप। प्रॉब्लम ये नहीं है कि परफॉर्मेंस कितनी है वगैरह वगैरह, प्रॉब्लम ये है कि अगर किसी को चाहिए तो अवेलेबिलिटी भी नहीं है। और ज़माना हो गया है ना लॉन्च हुए हुए, जैसे किसी को चाहिए भी तो वो उसको लेना बहुत मुश्किल हो रहा है। और ये भी याद रखो, तीसरी बात, AMD अपनी जो है अपनी फोर्थ जनरेशन भी लॉन्च कर देगा सीपीयूज की, तो उनसे भी कंपीट करना है इन सीपीयूज को। अब जब हमने i9 की बात कर ली, i5 की बात कर ली, तो थोड़ा सा मैं आपको i3 के बारे में भी बताए दे रहा हूं। अब ये फोर कोर एट थ्रेड्स में आ रहा है i3 Intel की तरफ से। ये आपको अवेलेबल हो जाएगा i3 10100, twelve thousand का बिक रहा है एमडी कंप्यूटर्स पे। और साथ में जो थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स है, R three thirty three hundred X, वो आपको मिल जाएगा साढ़े ग्यारह हजार का, और आर थ्री थर्टी वन तो आपको साढ़े आठ हजार में अवेलेबल है। यहां पर एक बात मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि अभी 2017 में आई सेवन सेवेंटी सेवन हंड्रेड के आई सेवन चार कोर आठ थ्रेड का होता था, और आज 2020 में इंटेल के आई थ्री चार कोर आठ थ्रेड के हो गए हैं। अब अगर आप गेमिंग से पहले मैं प्रोडक्टिविटी की बात कर लूं कि अगर आप आई थ्री खरीदते हो तो आपको क्या मिलेगा आर, आर थ्री के मुकाबले में। आर थ्री दो हैं, एक थर्टी वन हंड्रेड है और दूसरा थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स है। प्राइसेस भी मैंने आपको बता दी, एक साढ़े आठ का है, एक साढ़े ग्यारह हजार का है, और आपका आई थ्री जो है वो बारह हजार का है। ये एक्चुअली में अवेलेबल है, अगर आप चाहो लेना तो ले सकते हो। लेकिन परफॉर्मेंस वाइज प्रोडक्टिविटी में कहाँ लाया करता है, सिंपल आपको एक बात बता रहा हूं, कुछ भी कर लो आप, सिनेबेंच आर ट्वेंटी कर लो, फोटोशॉप कर लो, प्रीमियर कर लो, तो ये लोअर है थर्टी वन हंड्रेड और थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स दोनों से। सिंगल कोर परफॉर्मेंस में सिनेबेंच आर ट्वेंटी जैसे सॉफ्टवेयर में अगर आप बेंचमार्क करते हो तो सिंगल में ये थोड़ा पीछे रह जाता है, क्योंकि भाई ये क्लॉक्स इनकी बड़ी हाई होती है इंटेल वालों की, लेकिन तब भी पीछे रह जाता है, लेकिन स्लाइटली लोअर रह जाता है। फोटोशॉप और प्रीमियर में भी यही हाल है, वो तो सीधे फिर भाई फेवर करते हैं AMD को, बहुत अच्छा फेवर करा जा रहा है ये फोटोशॉप और प्रीमियर की तरफ से, तो उसमें भी आपको देखने को मिलता है कि आई थ्री की परफॉर्मेंस जो है इन दोनों आर थ्री से नीचे है। लेकिन पावर कंजम्पशन में यहाँ पर इंटेल ने बाजी मारी है कि पावर कंजम्पशन इन दोनों से ही कम है, I R three thirty one hundred से भी और थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स से भी। लेकिन फिर आप ये भी बात समझने की कोशिश करो, अगर पावर कंजम्पशन कम है तो फिर परफॉर्मेंस भी कम है, और यहीं पे AMD के जो प्रोसेसर्स हैं उनकी अगर परफॉर्मेंस जो कंजम्पशन है वो ज़्यादा है तो वो परफॉर्मेंस भी फिर ज़्यादा ही निकालना है। अगर आप गेमिंग में परफॉर्मेंस पूछोगे ना तो ऑन एवरेज ये जवाब है मेरा कि ये लाई करता है थर्टी वन हंड्रेड और थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स के बीच में। तो इसका प्राइस भी अगर ये बीच में होता तो ये अच्छा प्रोसेसर हो सकता था, हो भी सकता है। देखो आप फ्यूचर में, जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको साढ़े आठ पे लाई करता है थर्टी वन हंड्रेड और थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स लाई करता है वो साढ़े ग्यारह हज़ार। तो ये कहीं दस हज़ार के अगर price पे लॉन्च होता तो इट्स ये अच्छी वैल्यू हो सकता था, इसको हम कंसिडर कर सकते थे। लेकिन फिलहाल तो ये थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स से भी ऊपर है और Productivity में भी और गेमिंग वगैरह में भी उससे नीचे है। जो Biggest advantage है इंटेल की तरफ से वो ये कि वो आई जी पी यू के साथ आता है, बाकी थर्टी वन हंड्रेड और थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स नहीं आते। लेकिन अगर आप ग्राफिक कार्ड लगा रहे हो शुरुआत से ही तो वो मायने नहीं रखता। फिर कॉम्प्लिकेशंस और भी ज़्यादा हो जाते हैं क्योंकि AMD की तरफ से फिर थर्टी फोर हंड्रेड जी भी अवेलेबल है जिस पे आई जी पी यू आता है। और प्रॉब्लम ये भी नहीं है, अगर आप लेना चाहो तो वही अवेलेबिलिटी की फिर प्रॉब्लम आती है। AMD की तरफ से अवेलेबिलिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी ये I three available है, लेकिन आप देखिए कितने बिक जाते हैं, अगर ज़्यादा बिक गए तो फिर इसकी भी अवेलेबिलिटी पे खतरा बन जाएगा। और ये I three ten one hundred बुरा प्रोसेसर नहीं है, अपने पुराने प्रोसेसर से तो बहुत अच्छा है, but in comparison to R three thirty three hundred X it's not a good deal. इस वीडियो में जिन जिन प्रोडक्ट्स की बात हुई है उन सबके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और साथ में मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि एक नई सीरीज शुरू करने की मैं सोच रहा हूं, जिसमें आपको ये बताऊंगा कि एक कंपनी है उसके कौन कौन से प्रोडक्ट्स लाए करते हैं, उसके कुछ प्रोडक्ट्स अगर नहीं हो पाया एक वीडियो में तो उसको तोड़ देंगे ग्राफिक कार्ड में, उसके Motherboard में वगैरह वगैरह में। लेकिन एक आइडिया होना चाहिए, जैसे नहीं कि एसुस की जैसे रोग आती है एक सीरीज, स्ट्रिक्स आती है, फिर उनकी टफ भी आती है, तो इन सब में अंतर क्या है। जैसे अब जोटेक की जो है एम्प एडिशन आता है, एम्प एक्सट्रीम एडिशन आता है, तो इन सब में अंतर क्या है, ये सब के बारे में बातचीत करने के लिए एक नई सीरीज शुरू करेंगे जिसमें हम एक एक ब्रांड्स पे कंसंट्रेट करेंगे। तो मैं सोच रहा हूं मेरे पास अभी एक पड़ा हुआ है कलरफुल का ग्राफिक कार्ड, तो मैं उससे स्टार्ट करता हूं। उसमें पहले आपको नॉलेज देता हूं कि क्या क्या आ रहा है, तो वो वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करें। मैं हूं आई जी, आप देखते हैं indian gamer चैनल। मैं मिलता हूं वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।